सो friends, यहाँ पर फाइनली ssc की तरफ से ssc CPO का notification रिलीज़ कर दिया गया है। इसमें एसआई की पोस्ट रहती है। ये जो ssc के द्वारा एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाता है ये एसआई पोस्ट के लिए रहता है। और ये जो एसआई पोस्ट आपकी रहेगी ये capf and delhi police के लिए निकली हुई है। CAPF mean central armed police forces, जिसमें आईटीबीपी, एसएसबी, सीआरपीएफ, बीएसएफ ये रहेंगे एंड दिल्ली पुलिस में। दोनों में ही यहाँ पर एसआई के लिए notification रिलीज हो गया है ssc की तरफ से, जिसमें टोटल पोस्ट आप देख रहे हैं 1700 प्लस टोटल पोस्ट है। any graduate candidate इसमें आवेदन कर सकते हैं एंड ऑल इंडिया से कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। मेल फीमेल सभी कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज हैं। तो सारी इन्फॉर्मेशन आगे आपको इस video में देने वाली हूँ। इसका काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे कैंडिडेट, जो भी graduate कैंडिडेट हैं किसी भी स्ट्रीम से आपने किया हुआ है आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। एज क्राइटेरिया क्या है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, सब कुछ मैं आगे आपको क्लियर करूंगी। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं video को एंड तक देखिएगा और video अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे, ये आप notification देख रहे हैं 22 जुलाई 2023, आज ही ये नोटिस रिलीज हुआ है। एंड यहाँ पर सबसे पहले हम इंपॉर्टेंट डेट देखेंगे। तो एसआई की पोस्ट है, सब इंस्पेक्टर की पोस्ट है, delhi police and central armed police forces में। डेट रहेगी ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट है 22 जुलाई, 22 जुलाई से स्टार्ट हो गए हैं, आज से स्टार्ट हो गए। लास्ट डेट है फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 2023, 15 अगस्त तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है ssc की वेबसाइट से ही। एंड करेक्शन के लिए date of window of application form correction ये 16 अगस्त और 17 अगस्त रहेगी। अगर आपसे कोई मिस्टेक हो जाती है तो आप करेक्शन कर सकते हैं। एंड कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा जो कि आपका अक्टूबर मंथ में रहेगा, ठीक है। अब ये इंपॉर्टेंट डेट हो गई। इसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे ये जो वैकेंसीज हैं, ये पोस्ट आप देख लीजिए। सब इंस्पेक्टर जीडी, जीडी की जो सब इंस्पेक्टर की पोस्ट जीडी में रहेगी capf में, ये ग्रुप बी के अंतर्गत आती है, नॉन गजेटेड, लेवल 6 से इसमें आपकी सैलरी रहेगी। इनिशियल सैलरी 35,400 आपकी स्टार्टिंग रहेगी, 1,12,400 तक। एंड जो sub inspector executive male female delhi police में है, इसकी जो पोस्ट है वो ग्रुप सी के अंतर्गत आती है। मैंने इसके पहले एक video अपलोड किया था जिसमें आपको पूरा इन्फॉर्मेशन दी थी, एसआई की जो पोस्ट रहती है दिल्ली पुलिस में किस ग्रुप में आती है एंड पूरा डिटेल में अच्छे से एक्सप्लेन किया था। सो आप यहाँ भी आप एक बार देख लीजिए, ग्रुप सी में आती है। अगर आप दिल्ली पुलिस में ज्वाइनिंग लेते हैं तो ग्रुप सी की पोस्ट रहेगी और capf में जाते हैं तो ग्रुप बी की पोस्ट रहेगी। लेवल 6 से ही सैलरी है, सैलरी दोनों की सेम रहेगी।
ओके, अब इसके बाद हम देखेंगे इसमें नीचे तो वैकेंसीज हैं, कैटेगरीज वाइज आप वैकेंसीज देख लीजिए। एक्स सर्विसमैन के लिए, एक्स सर्विसमैन स्पेशल ये दिल्ली पुलिस के लिए है एंड डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के लिए, और ये है ओपन के लिए। ओपन के लिए इतनी है 88। उसके बाद ये अदर डिपार्टमेंटल हुई, एक्स सर्विसमैन हुई, इनके लिए है। टोटल 109 है दिल्ली पुलिस में। इसके बाद अगर हम दिल्ली पुलिस फीमेल, मेल की है और ये फीमेल की है 53। इसके बाद capf में देखेंगे तो capf में ज़्यादा वैकेंसीज हैं। यहाँ पर BSF, CISF, CRPF, ITBP, SSB total यहाँ पर दी गई हैं और मेल फीमेल सभी के लिए यहाँ पर रिजर्व करके बताई गई हैं किसके लिए कितनी वैकेंसीज हैं। टोटल 1714 वैकेंसीज हैं। ठीक है, अब यहाँ पर जो मेल फीमेल और कैटेगरीज वाइज भी आप देख सकते हैं किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसीज हैं। अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो सीआरपीएफ में है सात सौ अठासी, seven hundred eighty eight, C I S F में है पाँच सौ सड़सठ, five hundred sixty seven, B S F में ये मेल के लिए देख रहे हैं, साथ में फीमेल फीमेल की आप यहाँ पर प्लस करते जाइए, मेल की वैकेंसीज ज़्यादा हैं। एंड यहाँ पर है SSB में 85 female, sorry male and 5 female के लिए। ठीक है, सो आप यहाँ पर देख लीजिएगा। नेक्स्ट हम यहाँ देखेंगे इसमें नेशनल जो इंडियन सिटीज़न है वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट आपकी होनी चाहिए 20 से 25 साल, ये जनरल कैटेगरीज के कैंडिडेट के लिए है एंड 1 अगस्त 2023 से आपकी एज काउंट की जाएगी। अगर हम ईयर देखें तो इसमें आपका ईयर सन दिया गया है 2 अगस्त उन्नीस से लेकर के 1 अगस्त 2003 के बीच आपका बर्थ डेट होना चाहिए। ये दोनों डेट भी इसमें इंक्लूड रहेंगी। जनरल कैंडिडेट के लिए है 20 से 25 साल, 20 टू 25 ईयर। अगर आप रिजर्व कैटेगरीज में आते हैं तो रिलैक्सेशन दिया जाएगा आपको, एस सी एस टी को 5 इयर्स का, ओबीसी को 3 इयर्स का, एक्स सर्विसमैन को भी है एंड अदर जो भी रिजर्व कैटेगरीज हैं आप यहाँ पर चेक कर लीजिएगा। इसेंशियल क्वालिफिकेशन देखेंगे तो इसमें जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन है ये आपकी 15 अगस्त 2023 के बेस पर देखी जाएगी। क्वालिफिकेशन एज आपकी फर्स्ट ऑफ अगस्त 2023 के बेस पर देखी जाएगी एंड क्वालिफिकेशन आपकी फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 2023 के बेस पर देखी जाएगी। क्वालिफिकेशन में any graduate बैचलर डिग्री अगर आपके पास है आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप दिल्ली पुलिस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो दिल्ली पुलिस में जो मेल कैंडिडेट रहेंगे, फीमेल नहीं, मेल कैंडिडेट को ड्राइविंग लाइसेंस की रिक्वायरमेंट यहाँ पर रखी गई है और ड्राइविंग लाइसेंस भी आपका जो कार एंड बाइक, मोटरसाइकिल जो रहती है, two wheeler and four wheeler में आपकी कार, इनका ड्राइविंग लाइसेंस अगर आपके पास है तो आप दिल्ली पुलिस के लिए भी एलिजिबल रहेंगे। देखिए आप यहाँ पर दिया गया है, male candidate must possess a valid driving licence for LMV, motorcycle and car. अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो आप सिर्फ दिल्ली पुलिस के लिए एलिजिबल नहीं है, लेकिन capf में आप आवेदन कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है, ये इसकी ऑफिशियल साइट है S S C dot N I C dot in पर जाकर के एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं।
एप्लीकेशन फीस SSC की सभी एग्जामिनेशन में अनरिजर्व्ड मेल कैंडिडेट के लिए हंड्रेड रुपीज़ रहती है। All female candidate, S C S T candidate, ex serviceman candidate, इन सभी के लिए एप्लीकेशन फीस माफ़ होती है। सो आपको कोई भी फीस पे नहीं करनी होगी अगर आप रिजर्व कैटेगरी से हैं या आप फीमेल कैंडिडेट हैं, किसी भी कैटेगरी को बिलोंग करते हो। एग्जामिनेशन सेंटर आपको ऑल इंडिया में मिल जाएगा, लगभग सभी स्टेट्स में आपको इसके एग्जामिनेशन सेंटर मिल जाएंगे। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन में आपका पहले पेपर वन होगा, फिर आपका पीईटी पीएसटी होगा और उसके बाद पेपर टू होगा एंड पेपर टू के बाद आपका होगा मेडिकल टेस्ट। ओके, सो ये आपका स्टेप बाय स्टेप सिलेक्शन रहेगा। पेपर फर्स्ट जो रहेगा इसमें आपका general intelligence and reasoning, general knowledge, general awareness, quantitative aptitude, English comprehension. Total यहाँ पर 200 क्वेश्चन, 200 मार्क्स के 2 आवर्स का टाइमिंग। पेपर सेकंड जो आपका रहेगा इसमें इंग्लिश लैंग्वेज कंप्रहेंशन का ही रहेगा, 200 का ही रहेगा, सीधा एक ही पेपर और 200 मार्क्स का। ओके, एंड ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा, both paper will be of objective type, दोनों ही पेपर ऑब्जेक्टिव टाइप रहेंगे। Okay, and paper first, second and third और पेपर थर्ड ये पार्ट यहाँ पर दिए गए हैं। इसके बाद हम यहाँ पर physical standard test and PET देखेंगे। तो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट सभी पोस्ट के लिए जो मेल कैंडिडेट है उनको 170 centimetre height, 80 to 85 chest, and जो हिली एरिया से बिलोंग करते हैं, इन एरिया से अगर आप बिलोंग करते हैं तो 165 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, chest 80 to 85। And all candidate belonging ST, अगर आप एसटी कैंडिडेट हैं तो 162.5 हाइट होनी चाहिए, 77 टू 82 चेस्ट होना चाहिए। फीमेल कैंडिडेट के लिए 157 होना चाहिए और फीमेल कैंडिडेट अगर इन एरिया से बिलोंग करती हैं तो 155 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। एंड जो एसटी फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए 154 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। वेट आपके हाइट के अकॉर्डिंगली देखा जाएगा। इसके बाद आपका फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट होगा सभी पोस्ट के लिए, जिसमें आपको यहाँ पर टाइमिंग दी जाएगी। 100 मीटर रेस 16 सेकंड में, 1.6 ये है यहाँ पर मेल कैंडिडेट के लिए, 1.6 किलोमीटर रेस इन 6.5 मिनट में, long jump, high jump, shot put ये दिया गया है। इसके बाद फीमेल के लिए 100 मीटर 18 सेकंड में, 800 मीटर रेस 4 मिनट में, ये यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, सो ये हो गया। इसके बाद होगा आपका मेडिकल स्टैंडर्ड। मेडिकल स्टैंडर्ड आप यहाँ पर चेकआउट कर लीजिएगा, ये notification ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका है। सो वैसे यहाँ पर मैंने आपके सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्लियर कर दिए हैं। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे दिल्ली पुलिस एंड जो सी ए पी एफ्स हैं वहाँ पर आपकी पोस्टिंग रहेगी। तो आप जिसमें भी ज्वाइनिंग लेना चाहें, दिल्ली पुलिस के लिए आवेदन करना चाहें तो दिल्ली आपको क्या है, प्रेफरेंस फिल करना होता है, एक ही एग्जाम होता है सभी का, प्रेफरेंस फिल करना होगा। लेकिन जो दिल्ली पुलिस होगा वहाँ पर आपका ड्राइविंग का जो लाइसेंस है वो रिक्वायर्ड रहेगा, ड्राइविंग टेस्ट आपका ले सकते हैं। सो ये यहाँ पर बेसिक सा है रिक्वायरमेंट। अगर आप एलिजिबल हो अप्लाई जरूर कीजिएगा। अप्लाई करने से पहले एक बार notification चेक कीजिएगा एंड ये video अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.